Namaskar Doston. दोस्तों, हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी जीत से गदगद थी, लेकिन महाराष्ट्र में उसको झटका लगने वाला है। अजीत पवार ने तय कर लिया है कि वो महायुति अलायंस से अलग हो जाएंगे और इसका ऐलान वो अगले 24 घंटे के अंदर अंदर कर सकते हैं। दरअसल महाराष्ट्र में महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट की बैठक थी। इस बैठक में 38 पॉइंट्स रखे गए, 38 मसलों पर फैसला होना था। मीटिंग में एकनाथ शिंदे भी थे, देवेंद्र फडणवीस भी थे और अजीत पवार भी थे, लेकिन अजीत पवार 10 मिनट के अंदर ही इस मीटिंग को छोड़कर बाहर निकल गए। अब दावा यह किया जा रहा है कि अजीत पवार और एकनाथ शिंदे के बीच तू-तू मैं-मैं हो गई और इसी बहस की वजह से गुस्से में अजीत पवार बाहर निकल आए और वहां एक मिनट के लिए नहीं रुके। अब अजीत पवार की पार्टी से जुड़े जो सोर्सेज हैं उनका यह कहना है कि अजीत पवार जल्द ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बड़ा ऐलान कर सकते हैं। ये ऐलान विधानसभा चुनाव को लेकर हो सकता है। दरअसल महाराष्ट्र में दावा यह किया जा रहा है कि 240 सीटों पर गठबंधन की सीटें बट गई हैं, यानी कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा यह तय हो गया है, जिसमें अजीत पवार के हिस्से में अभी महज 45 सीटें आई हैं, जबकि अजीत पवार कम से कम 90 सीटें मांग रहे हैं। अब बांटने के लिए दोस्तों 48 सीटें बची हैं और कहा यह जा रहा है कि तीनों ही दल यानी बीजेपी, शिवसेना और अजीत पवार की पार्टी एनसीपी, इन सबका दावा इन सीटों पर है। कुछ सीटें ऐसी हैं जिन पर तीनों का दावा है और कुछ सीटें ऐसी हैं जहां शिंदे और अजीत पवार दोनों अपना दावा ठोक रहे हैं। दरअसल बीजेपी ने सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला तय किया उसके मुताबिक भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र के हर क्षेत्र में अपने प्रत्याशी उतारेगी, जबकि एकनाथ शिंदे और अजीत पवार से कहा गया है कि आप लोग उन क्षेत्रों में प्रत्याशी उतारेंगे जहां आपका प्रभाव है। अब महाराष्ट्र के क्षेत्रों की बात करें तो उसमें विदर्भ आता है, मराठवाड़ा आता है, पश्चिमी महाराष्ट्र है, मुंबई रीजन है, खानदेश है, ये तमाम रीजन्स में महाराष्ट्र बटा हुआ है। बीजेपी खुद तो हर रीजन में लड़ना चाहती है, लेकिन सहयोगियों से कह रही है कि जहां प्रभाव है वहीं पर ज्यादा सीटें लें। अब यह फॉर्मूला अजीत पवार को नागवार गुजर रहा है। दोस्तों, अजीत पवार पहले भी यह इच्छा जता चुके हैं कि वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं। अब अजीत पवार के लोगों का यह कहना है कि अजीत पवार के साथ अलायंस में अन्याय हो रहा है, क्योंकि विधायकों की संख्या में वो शिंदे से ज्यादा है, लेकिन उनको सीटें शिंदे से आधी दी जा रही हैं। अब यह बात अजीत पवार को हजम नहीं हो रही और इसीलिए कहा जा रहा है कि अजीत पवार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस गठबंधन से अलग होने का ऐलान कर सकते हैं। अजीत पवार अपनी अलग सियासी राहें तलाश सकते हैं। वैसे भी पिछले कुछ दिनों से अजीत पवार के स्टेटमेंट कुछ ऐसे थे जो ये बता रहे थे कि अजीत पवार इस अलायंस में खुश नहीं हैं।
बीते दिनों अजीत पवार ने शरद पवार की तारीफ भी की। अमित शाह जब महाराष्ट्र के दौरे पर आए तो अजीत पवार उनसे मिलने के लिए वहां नहीं गए जहां मीटिंग चल रही थी, बल्कि अजीत पवार ने एयरपोर्ट पर अलग से मुलाकात की। अब दोस्तों, ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि अजीत पवार बहुत जल्द बड़ा फैसला ले सकते हैं। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अजीत पवार क्या ऐलान करेंगे? क्या वो महायुति से अलग होने का फैसला कर चुके हैं या फिर अजीत पवार को मनाने की कोशिशें अब तेज होंगी? दरअसल दोस्तों, चाहे आरएसएस हो या भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता, वो सब अजीत पवार को अलायंस में नहीं देखना चाहते। उनको ऐसा लगता है कि अगर अजीत पवार अलग हो जाए तो इसका फायदा अलायंस को मिलेगा, लेकिन अगर अजीत पवार को निकाला जाए तो इसका नुकसान हो जाएगा। इसलिए बीजेपी के तमाम नेता चाहते हैं कि अजीत पवार खुद ब खुद अलायंस छोड़ दें। और अब दोस्तों, वो वक्त नजदीक आ गया है जब अजीत पवार ऐलान करेंगे, बड़ा फैसला लेंगे और वहीं से यह तय होगा कि महाराष्ट्र की सियासी बाजी किसके हाथ में रहेगी और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव में आखिर किसका पलड़ा भारी होने वाला है। दोस्तों, ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे थे। इस पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।